नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव नतीजों के बाद उद्धव सरकार की टेंशन बढ़ गई है। महाराष्ट्र सरकार में मंत्री और शिवसेना नेता एकनाथ शिंदे नाराज हो गए हैं। बताया जा रहा है कि अपने समर्थक करीब 25 विधायकों के साथ एकनाथ शिंदे गुजरात चले गए हैं। विधान परिषद चुनाव में सोमवार को क्रॉस वोटिंग हुई थी। कैबिनेट मंत्री एकनाथ शिंदे से शिवसेना का संपर्क नहीं हो पा रहा है। कहा जा रहा है कि वो करीब 25 विधायकों के साथ गुजरात के सूरत में हैं। हालांकि इसे लेकर अभी कोई औपचारिक बयान सामने नहीं आया है। शिंदे लगातार ठाकरे परिवार से नाराज चल रहे थे। दूसरी तरफ विधान परिषद चुनाव के नतीजों के बाद CM Uddhav Thackeray ने मंगलवार को विधायकों की आपात बैठक बुलाई है। उधर एकनाथ शिंदे के ठाणे स्थित घर के बाहर सुरक्षा बढ़ाई गई है। बताया जा रहा है कि शिवसेना की तरफ से लगातार उपेक्षा का शिकार होने के कारण एकनाथ शिंदे नाराज थे। इसी कारण वो सोमवार शाम से ही CM Uddhav Thackeray का फोन नहीं उठा रहे थे। ऐसे में माना जा रहा है कि सभी विधायक प्रेस वार्ता कर बड़ा ऐलान कर सकते हैं। खबर ये भी है कि इन विधायकों को सूरत लाने में बीजेपी के दो बड़े नेताओं की बड़ी भूमिका है। शिवसेना के 15 विधायक सूरत में हैं। शिवसेना के ये विधायक अगर बागी हुए तो उद्धव सरकार पर संकट आ सकता है। क्रॉस वोटिंग के बाद से कयास लगाए जा रहे थे कि शिवसेना में एकनाथ शिंदे के साथ कई विधायक नाराज हैं। जानकारी के मुताबिक एकनाथ शिंदे के साथ पालघर के विधायक श्रीनिवास वनगा, अलीबाग के विधायक महेंद्र दलवी, भिवंडी ग्रामीण के विधायक शांताराम मोरे भी हैं। महाराष्ट्र में विधान परिषद चुनाव में अघाड़ी गठबंधन में हार से नाराजगी केवल शिवसेना खेमे में नहीं है। कहा जा रहा है कि बाला साहेब थोराट विधानसभा में कांग्रेस दल के नेता के पद से इस्तीफा दे सकते हैं। इस बीच बीजेपी पूरे मामले को लेकर एक्शन में आ गई है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात कर रहे हैं, तो उधर महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस भी नई दिल्ली पहुंच गए हैं। बीजेपी नेता किरीट सोमैया ने बड़ा दावा करते हुए कहा कि उद्धव ठाकरे की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा है कि महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव परिणाम शिवसेना को 52 वोट मिले, 12 विधायक का विद्रोह, उद्धव ठाकरे की माफिया सरकार का काउंटडाउन शुरू हो गया है। महाराष्ट्र में उठे सियासी बवंडर के बीच शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा है कि कोई भूकंप नहीं आएगा। उन्होंने कहा कि बीजेपी पहले भी कोशिश कर चुकी है, लेकिन इस बार भी सफल नहीं होगी। महाराष्ट्र सरकार को अस्थिर नहीं होने देंगे। उन्होंने आगे कहा कि मुझे नहीं लगता है कि महाराष्ट्र सरकार को कुछ होगा। इसके साथ ही राउत ने कहा है कि सभी विधायक जल्द वापस लौटेंगे। आपको बता दें कि महाराष्ट्र में राज्यसभा चुनाव के बाद विधान परिषद चुनाव में भी बीजेपी ने बड़ा उलटफेर करते हुए 10 में से 5 सीट पर जीत हासिल कर दी। इस चुनाव में बड़ी बात यह रही कि शिवसेना और कांग्रेस में जमकर क्रॉस वोटिंग हुई, जिससे बीजेपी का पलड़ा भारी पड़ गया। बीजेपी से जीतने वाले श्रीकांत भारतीय को 30 वोट, राम शिंदे को 30 वोट, प्रवीण दरेकर को 29 वोट मिले, तो वहीं उमा खापरे को 28 वोट और प्रसाद लाड को 25 वोट मिले, लेकिन दूसरी प्राथमिकता के आधार पर उन्हें विजय घोषित कर दिया गया। वहीं Maha Vikas Aghadi की तरफ से शिवसेना के सचिन अहिर और अमाशा पाडवी जीते, जबकि NCP से एकनाथ खड़गे और रामराजे नायक निम्बालकर को जीत मिली, लेकिन कांग्रेस को यहां बड़ा झटका लगा। मैदान में उसके दो उम्मीदवार थे, जिनमें भाई जगताप तो जीत गए, लेकिन चंद्रकांत हंडोरे को कांग्रेस के ही कुछ विधायकों ने झटका दे दिया। दावा किया जा रहा है कि कांग्रेस में करीब पांच विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की, जिसकी वजह से उसकी हार हुई है। देश दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।